हेलो डियर, वेलकम करता हूं आप सभी को कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के आपके फर्स्ट पार्ट में, जो कि फर्स्ट ईयर का है। ओके, तो आज है वीडियो नंबर अट्ठाईसवां। आप लोग देखिएगा, हम बहुत अच्छे अच्छे शॉर्ट क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं उस टाइप के प्रश्न लेकर आए हैं। GNM first year community health nursing one video number अट्ठाईसवां है। ओके, चलिए हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए हुए, चलिए देखते हैं। My dear, जो भी लोग भी पढ़ने वाले हैं, मैं बार बार कहता हूं आपके दिसंबर तक मैं कंप्लीट कर दूंगा सिलेबस, एक एक प्रश्न करा दूंगा जो महत्वपूर्ण है, और साथ में आपको टोटल सिलेबस भी कवर कर देंगे। रही बात रिवीजन की, तो मैं पूरे जनवरी और फरवरी आपको रिवीजन कराऊंगा, ठीक है। उसके बाद फिर जो है हम लोग अब चलेंगे 2023 से 24 के बैच की तरफ, चूँकि इसी बैच को बहुत ज़्यादा पढ़ाना ठीक नहीं है। मैं रिवीजन भी दो महीने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे सबको करा देंगे। जो लोग अगर मेन क्लास नहीं किए हैं उनको तो दिक्कत होगा ही, बट फिर भी रिवीजन में बहुत सारा चीज़ क्लियर कर देंगे। ओके, चलिए हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं, आप पढ़ते हैं यहाँ पे। ओके, चलिए अट्ठाईसवां नंबर का वीडियो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग वन का देखते हैं, समझ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न है आपका यहाँ पे कि जल का घरेलू स्तर पर कैसे शुद्धिकरण करना है। देखिए ये प्रश्न आपको दो तरीके से पूछा जा सकता है। कैसे? एक तो कहेगा कि छोटे स्तर पर जल का शुद्धिकरण की विधि बताएं, पहला। या फिर अलग तरीके से कैसे पूछेगा, तो अलग तरीके से पूछेगा, कहेगा कि घरेलू स्तर पर जल का शुद्धिकरण के बारे में लिखे, पाँच नंबर में, ज़्यादा में नहीं। ओके, तो चलिए चाहे छोटे स्तर का है, मतलब घर का स्तर, मतलब छोटे स्तर पर ही, तो चलिए हम लोग देखते हैं। अब देखिए पानी के घरेलू स्तर पर शुद्धिकरण हेतु तीन विधियों का प्रयोग होता है। देखिए छोटे स्तर पर या घरेलू स्तर की बात करेगा तो वहाँ पे जल मतलब पानी के शुद्धिकरण के लिए, प्यूरिफिकेशन के लिए जो है तीन विधि महत्वपूर्ण है छोटे स्तर पर या घरेलू स्तर पर। कौन-कौन है? पहला है बॉयलिंग मेथड, समझ गए, बॉयलिंग मेथड। उसके बाद है रासायनिक केमिकल द्वारा, केमिकल डिसइंफेक्शन के द्वारा, और तीसरा है फिल्ट्रेशन मतलब छानना। तीसरा है, ये तीन विधि है जिसके द्वारा हम छोटे स्तर पर या यूँ कहा जाए तो घरेलू स्तर पर जो है हम पानी को शुद्धिकरण करते हैं। कोई दिक्कत नहीं, चलिए देखते हैं। ये हो गया हमारा। अब देखिए पानी को हम शुद्ध क्यों करते हैं? पानी को हम शुद्ध इसीलिए करते हैं कि अगर कोई गंदगी भरा पानी है तो उस पानी को पीने से हमारा स्वास्थ्य गड़बड़ा जाएगा, बीमार पड़ जाएंगे। तो उससे पहले जो है, चूँकि पानी में बहुत सारे केमिकल मिले रहते हैं, जैसे हो गया आर्सेनिक वगैरह हो गया, लोहा ज़्यादा मात्रा में भी हो सकता है, बहुत सारे मतलब मिले रहते हैं, तो उसको शुद्धिकरण के लिए, गंदगी को हटाने के लिए सब विधि अपनाई जाती है। तो चलिए पहला मेथड हमने देखा उबालना, बॉयलिंग। यह जल को शुद्ध करने का सर्वाधिक आसान घरेलू तरीका है। बॉयलिंग मेथड कम खर्चीला भी है और सबसे आसान मेथड भी है, हर घर में उपलब्ध होता है, समझ गए। इसमें पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पाँच से दस मिनट तक लगातार उबाला जाता है। इससे जल में उपस्थित जीवाणु व जो ओवम होता है वह नष्ट हो जाता है। अब हम लोग जानते हैं कि पानी का जो उबा, उबाल होता है वह 100 डिग्री सेंटीग्रेड पहुँचने पर पानी हमारा उबलने लगता है, समझ गए। तो ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर हम अगर 5 से 10 मिनट तक पानी को उबाल देंगे तो पानी में जो भी सूक्ष्म जीव है, जो भी उसमें अंडा है, ओवम है, नष्ट हो जाएगा, फिर पानी एकदम स्वच्छ हो जाएगा। इसीलिए देखते होइएगा कि लोग गाँव में जो है गर्म पानी पीते हैं। तो गर्म पानी कोई ऐसा थोड़ी ना है कि गर्म पानी और ठंडा पानी, यही अंतर हो जाता है कि जो ठंडा पानी में जो है सूक्ष्म जीव जो हो सकता है वह गर्म पानी में नहीं रह पाता है, क्योंकि वहाँ पे एकदम जो है पानी उबल जाने पर उसमें का सूक्ष्म जीव या फिर उसका लार्वा ख़त्म हो जाता है, जो हम और आप नग्न आँखों से नहीं देखते हैं लेकिन उसमें हो सकता है, समझ गए। इसमें जल कीटाणु रहित हो जाता है, मतलब विदाउट कीटाणु के जल हो जाता है। उबालने से जल में मौजूद कैल्शियम कार्बोनेट पेंदे में बट जाता है, मतलब पेंदी जो होता है ना बर्तन का, उसमें बैठ जाते हैं, वह जल जो है हार्डनेस में भी कम हो जाता है। तो उबाल कर हम जल के कठोरता को भी जो है कम कर सकते हैं। क्योंकि आप लोग अगर ठंडा पानी पीजिए तो ठंडा पानी पीजिएगा तो वहाँ पे आप लोग देखते होइएगा कि ठंडा पानी जो होता है वह जो है ज़्यादा हल्का सा कठोर टाइप का होगा, लेकिन जैसे ही पानी को आप उबाल दीजिएगा तो पानी सॉफ्ट हो जाता है, एकदम मुलायम मुलायम लगता है, समझ गए ना। तो उबालने से पानी के कीटाणु भी नष्ट हो जाते हैं, लार्वा भी नष्ट हो जाता है और पानी जो है आपके नरम भी हो जाते हैं, कठोर कम हो जाते हैं। ओके, फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकेंड पॉइंट है आपके सामने, कहता है रासायनिक क्रियाओं द्वारा शुद्धिकरण। रासायनिक क्रियाओं द्वारा शुद्धिकरण का मतलब है my dear कि अलग-अलग रासायनिक पदार्थ है, केमिकल है, जिसके द्वारा हम जल को शुद्ध करते हैं। आप लोगों को पता है उसके लिए ब्लीचिंग पाउडर आता है, क्लोरीन आता है, समझ गए। अलग-अलग रासायनिक केमिकल है जिसके प्रयोग करके हम घरेलू स्तर पर भी पानी को शुद्ध कर सकते हैं, समझ गए ना। तो चलिए हम आपको एक एक करके दिखाते हैं। रासायनिक विधि में पहला जो विधि है वह हमारा ब्लीचिंग पाउडर है, समझ गए। अब आप लोग देखते होइएगा ब्लीचिंग पाउडर का जो है इस्तेमाल किया जाता है साफ सफाई में भी। तो ब्लीचिंग पाउडर द्वारा यह सफ़ेद रंग का एक पाउडर होता है जो क्लोरीन गैस को चूने के साथ मिक्स होने से बनता है। ब्लीचिंग पाउडर जो है क्लोरीन गैस और चूने के साथ मिलने से बनता है। ताज़े ब्लीचिंग पाउडर से कम से कम 35% तक प्राप्त क्लोरीन गैस पाई जाती है। अगर आपका ब्लीचिंग पाउडर ताज़ा है, नया है, तो चूँकि ब्लीचिंग पाउडर में चूना और क्लोरीन गैस मिक्स होकर ब्लीचिंग पाउडर बनता है, तो अगर आपका ब्लीचिंग पाउडर ताज़ा है और अच्छा है तो कम से कम उसमें 35% पर्याप्त क्लोरीन गैस तो उसमें मिल ही जाएगा, समझ गए। और यही क्लोरीन गैस क्या करता है आपको कि जल को शुद्ध करता है। पानी को शुद्ध करने हेतु उसे एक घंटा तक रासायनिक पदार्थ के संपर्क में रखा जाता है ताकि कम से कम zero point five M G chlorine आ जाए। अधिक गंदे पानी को इसके द्वारा साफ नहीं किया जा सकता है।
ब्लीचिंग पाउडर जो है ज़्यादा मामले में अगर ज़्यादा आपके गंदे हैं, ठीक है ना, अगर आपके ज़्यादा पानी गंदे हैं तो ब्लीचिंग पाउडर आपको जो है पानी को ज़्यादा साफ़ नहीं कर सकता है, क्योंकि चूना जो ब्लीचिंग पाउडर है उसमें ऑलरेडी चूना की मात्रा ज़्यादा है, ब्लीचिंग का मात्रा, क्लोरीन की मात्रा कम है, तो आपके यह अच्छा से पानी को साफ़ नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी साफ़ करेगा, जितना शक्ति क्लोरीन का है उतना शक्ति से साफ़ करेगा, समझ गए। तो ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब हम लोग देखते हैं दूसरा पॉइंट है हमारा क्लोरीन घोल के द्वारा। अब क्लोरीन के द्वारा जो है हम पानी को साफ़ कर सकते हैं। इसको तैयार करने हेतु चार के जी ब्लीचिंग पाउडर को 20 लीटर पानी में मिलाया जाता है। अब हम लोग जानते हैं कि जो ब्लीचिंग पाउडर है उसमें मात्र 35% ही क्लोरीन गैस होता है। तो अगर मान गए हम चार लीटर के जी अगर ब्लीचिंग पाउडर अगर पानी में मिलाते हैं 20 लीटर पानी में, तो क्या होगा कि इस प्रकार से जो घोल तैयार होगा उस मिश्रण में 5% क्लोरीन होती है और वह पानी के मिश्रण जो क्लोरीन वाला होगा उससे हम और सारे ढेरों पानी में डालकर साफ कर सकते हैं, समझ गए। क्लोरीन घोल का मतलब होता है कि जैसे हम ब्लीचिंग पाउडर लेंगे, समझ गए, और ब्लीचिंग पाउडर चार के जी लेंगे और मात्र बीस के जी पानी में रखेंगे। अब इससे होगा क्या कि ब्लीचिंग पाउडर तो मानेंगे उसमें चूना भी है और क्लोरीन भी कम मात्रा में है, तो जो क्लोरीन पानी में मिल जाएगा उस पानी को हम अलग कर लेंगे, चूना को अलग कर देंगे, समझ गए। और वह चूँकि क्लोरीन एक प्रकार से गैस के रूप में उसमें उपस्थित है तो वह जल में आसानी से घुल मिल जाएगा। अब वह जो जल में घुल जाएगा उसको हम अलग कर लेंगे और फिर उसका इस्तेमाल उस मिलन वाला जो पानी मिला हुआ है उसमें क्लोरीन होगा, उसका इस्तेमाल जो है हम कहाँ करेंगे, दूसरे जगह पर करेंगे पानी को शुद्ध करने के लिए, समझ गए। तो क्लोरीन गैस हो गया यहाँ पे। आगे है हाई टेस्ट हाइपोक्लोराइड। हाइपोक्लोराइड के द्वारा यह चूने से बना एक मिश्रण है, इसमें 60 से 70% क्लोरीन होता है, यह स्टेबल कंपाउंड होता है। तो जो हाइपोक्लोराइट होता है यह भी आपके चूना से ही बना है, ब्लीचिंग भी चूना और क्लोरीन से ही बना है, और हाइपोक्लोराइट भी यह भी जो है चूना का मिश्रण ही होता है, लेकिन इसमें क्लोरीन की मात्रा 60 से 70% होती है और यह एक स्टेबल कंपाउंड होता है, समझ गए। और चौथा पॉइंट है रासायनिक में क्लोरीन टैबलेट आता है। आप लोग देखते होइएगा कि कि आपके घर के आसपास अगर ब्लू कलर के जो पानी होता है जैसे स्विमिंग वुमिंग में, उसमें इसी क्लोरीन टैबलेट जो है इस्तेमाल किया जाता है, समझ गए। कम एक कम मात्रा में पानी के शुद्धिकरण हेतु काम में आता है, समझ गए। यह टैबलेट आप जो है पानी के हिसाब से रखते हैं और यह कम पानी को शुद्ध करने में काम में आता है chlorine tablet. Okay, potassium permanganate व आयोडीन के द्वारा भी हम पानी को शुद्ध कर सकते हैं, समझ गए। तो ये सब जो है रासायनिक कंपाउंड है जिसके जरिए हम पानी को शुद्ध करते हैं, चाहे वो ब्लीचिंग हो, चाहे वो क्लोरीन घोल हो, चाहे क्लोरीन टैबलेट हो, चाहे हाइपोक्लोराइट हो, ये सब के सब रासायनिक पदार्थ हैं। ओके, अब जो है एक देख लिए बॉइलिंग देख लिए, दूसरा रासायनिक पदार्थ है, तो तीसरा देखते हैं छानना मतलब फिल्ट्रेशन। अब फिल्ट्रेशन देखिए, घरों में पानी के शुद्धिकरण हेतु अनेक प्रकार के फिल्टर उपलब्ध है, जैसे Chamberlain filter, work field filter, बहुत सारे फिल्टर है। उसमें से एक उदाहरण आपको आर ओ केंट देखते होइएगा, आजकल बहुत लगता है, तो अभी पानी शुद्धिकरण के फिल्ट्रेशन ही करता है, समझ गए। इन फिल्टर को समय समय पर हफ्ते में एक बार सख्त ब्रश से रगड़कर साफ किया जाता है। आप लोग देखते होइएगा कि आर ओ केंट के जो लोग लगाए होंगे उनका समय समय पर उसका फिल्टर को बदला जाता है, समझ गए। और बदलना भी चाहिए, क्योंकि अगर नहीं बदलिएगा तो उसमें गंदगी भर जाएगा और वह गंदगी आपके पीने वाला पानी में आएगा, समझ गए। इसलिए फिल्टर को बदलना चाहिए समय समय पर, और सख्त रबर से साफ किया भी जाता है। ये फिल्टर जीवाणु को नष्ट करते हैं या फिल्टर करते हैं, छानते हैं। भारत में इनका प्रयोग कम कॉमन है, ठीक है। तो ये छानना जो है बहुत ज़्यादा है, बाहर में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। यहाँ तो मान गए शहर में लोग रखता है इक्का दुक्का, बाकी लोग जो है गांव वाला रखता ही नहीं है इसको, समझ गए। तो अभी भारत में इसका कम कॉमन है, लेकिन बाहर में सबके घर में विदेशों में लगा रहता है, समझ गए। फिल्ट्रेशन जो है आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये तीन विधि है, छोटे स्तर पर मैंने आपको बता दिया, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, ओके। चलिए आगे हम लोग अब बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए सब तीनों प्रश्न का मैं इंग्लिश जो है एक साथ नीचे दे दूंगा, पहले तीनों प्रश्न हिंदी वाला ऊपर, फिर तीनों का इंग्लिश में आंसर नीचे रहेगा, तो हिंदी इंग्लिश एक साइड हो जाएगा। बहुत लोग हमें कहते हैं कि सर हिंदी एक साइड इंग्लिश एक साइड दीजिए, तो इस कारण से मैं दे रहा हूँ, ठीक है। इंग्लिश सबका नीचे मिल जाएगा, ओके। आगे का प्रश्न है my dear, एक और प्रश्न अच्छा प्रश्न है शॉर्ट क्वेश्चन में, कहता है भारत में मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य सेवाओं के घटकों के बारे में आप क्या समझते हैं, समझाइए। आपसे भी मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य के बारे में पूछा जा सकता है, इसमें नर्स की क्या भूमिका होती है पूछा जा सकता है। तो नर्स की भूमिका तो कॉमन चीज़ें हैं कि एक नर्स क्या कर सकती है बच्चे और माँ दोनों के स्वास्थ्य को देख रेख करने में, और वही एक जो है स्वास्थ्य सेवा हो जाएगा, देख रेख हो जाएगा नर्स की भूमिका। तो वो नर्स की भूमिका कॉमन चीज़ है, आप खुद दिमाग लगाइए कि नर्स की काम, काम मतलब नर्स का क्या रोल हो सकता है किसी भी पेशेंट को देखने में। तो जिस तरीका का पेशेंट होगा उस तरीका के देखभाल नर्स करेगी, समझ गए ना। तो ये चीज़ जैसे बुखार वाला पेशेंट है तो उसको उसी तरीका से ना देखभाल करेगी। अगर कोई ऑपरेशन हो रखा पेशेंट है तो उसको ऑपरेशन में क्या-क्या होता है, ऑपरेशन में जो जो चीज़ें होगा उसका देख रेख करेगी। तो बीमारी के हिसाब से जो है आप खुद जो है लिख सकते हो नर्स की भूमिका को, बस ध्यान रखना है कि कौन सी बीमारी है किस हिसाब से लिखेंगे, ओके। आगे है एमसीएच सेवाओं की परिभाषा। एमसीएच सेवाओं की परिभाषा का मतलब है वही मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य, maternal and child health होता है, मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य, समझ गए। एमसीएच, एमसीएच की परिभाषा है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कहा गया कि मातृत्व व बाल स्वास्थ्य देखभाल सेवाएं वे सेवाएं हैं जो माता व शिशु को प्रदान किया जाता है, समझ गए।
माता और शिशु के स्वास्थ्य की रक्षा, उनके रोगों का रोकथाम, उनके बीमारियों की अवस्थाओं का उपचार करना शामिल है मातृ शिशु स्वास्थ्य में। जाहिर सी बात है कि मातृ और शिशु दोनों एक साथ है, यानी बच्चा और माँ दोनों का, क्योंकि जब माँ अपने बच्चे को जन्म देती है तो उस समय माता और बच्चे दोनों को एक मान के चला जाता है। अगर प्रॉब्लम माँ को है तो ज़्यादा चांसेस बच्चा को भी प्रॉब्लम होने का होता है, ठीक है ना, क्योंकि उस समय माता और बच्चा एक दूसरे से कनेक्ट रहता है, समझ गए, क्योंकि माँ से सीधा वह डायरेक्ट रहता है, उसका स्तनपान करता है, तो जो भी इफेक्ट अगर माँ को सर्दी है तो बच्चे को भी सर्दी होने का खतरा रहता है। तो इन सभी कारणों से एमसीएच का परिभाषा यही है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कि मातृ व बाल स्वास्थ्य देखभाल सेवाएँ वे सेवाएँ हैं जो माता और शिशु दोनों की स्वास्थ्य की रक्षा करे, रोगों की रोकथाम हो और बीमारी का स्वास्थ्य, बीमारी के विभिन्न अवस्थाओं का उपचार करता हो, देख रेख करता हो, उसके आवश्यकताओं को पूरा करता हो। यही जो सेवा है, यही जो है मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य सेवा कहलाता है। कोई दिक्कत नहीं। चलिए, सेवा का मतलब ही होता है कि सर्विस देना। सर्विस किसको देना है? तो सर्विस माता और बच्चे को स्वास्थ्य से संबंधित सर्विस दिया जाएगा, उसके बीमारियों की अवस्थाओं को देखा जाएगा, परखा जाएगा, समझ गए, रोकथाम किया जाएगा बीमारी से, उस उनको रक्षा किया जाएगा, यही सेवा होता है, समझ गए। अब ये एमसीएच जो सर्विस है, अब होता यहाँ पे यह है कि एमसीएच के बारे में तो समझ गए, तो एमसीएच सेवाओं का उद्देश्य क्या है, मतलब जो माता और शिशु का जो सेवा दिया जाएगा, हेल्थ का, स्वास्थ्य का, उस सेवाओं का क्या उद्देश्य होता है। तो उसका उद्देश्य यही होता है कि जो मातृ मृत्यु दर होता है उसको कम करना, मतलब जैसे बच्चा देते समय या प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारे फीमेल महिलाओं की डेथ हो जाती है, तो उन मातृ मृत्यु दर को कम करना, ओके। पेरीनेटल शिशु मृत्यु दर को कम करना। पेरीनेटल का मतलब होता है कि जब डिलीवरी होते रहता है तो उस दौरान बच्चे का किसी न किसी कारण से मृत्यु हो जाता है, तो उस दौरान मृत्यु दर को, शिशु मृत्यु दर को भी कम करना, okay. I M R infant mortality rate, समझ गए, इन्फेंट मोर्टालिटी रेट को भी कम करना, समझ गए, शिशु मृत्यु दर को भी कम करना। प्रजनन स्वास्थ्य की देखरेख करना, इसका एक उद्देश्य ये भी है कि जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ है, प्रजनन स्वास्थ्य है, उसको भी देखरेख करना। सुरक्षित मातृत्व को बढ़ावा देना, मतलब जो बच्चे का जन्म दे रही है माँ, उस समय से लेकर आ, आगे जब तक यह फेज चलता रहता है तब तक माता का सुरक्षा जो है बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। स्वास्थ्य शिशु की, स्वास्थ्य शिशु की डिलीवरी कराना और एक बेहतर हेल्दी शिशु को डिलीवरी कराना, इसका एमसीएच का उद्देश्य है। तो जाहिर सी बात है एमसीएच का सीधा सीधा मतलब है कि maternal and child health, समझ गए, maternal and child health service. तो इसका सीधी सीधी मतलब वही है कि माता और शिशु को कौन कौन से सेवा दिया जाता है, ओके।
और उन सभी सेवाओं में इसका उद्देश्य यही होता है कि मातृ मृत्यु दर को भी कम करना, शिशु मृत्यु दर को भी कम करना, समझ गए। उसके बाद है प्रजनन स्वास्थ्य की देखरेख करना, समझ गए, सुरक्षित मातृत्व को बढ़ावा देना, स्वस्थ शिशु की डिलीवरी कराना, मतलब जो है डिलीवरी अच्छे से हो जाए इसके लिए जो है भूमिका निभाती है ये सेवा जो है उद्देश्य है। तो ये सेवा सब आपको याद रखना है इसका उद्देश्य। आगे हम लोग अब इसके घटक को देखेंगे, चूँकि हमसे घटक भी पूछा है कि एम सी एच के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स होंगे, कौन-कौन से घटक होंगे, ठीक है। तो घटक आपसे प्राइमरी हेल्थ केयर का भी कंपोनेंट पूछता है, आठ वहाँ पे पढ़ाए हैं। और यहाँ भी आपको M C H maternal and child health service का आपको कंपोनेंट्स को याद रखना पड़ेगा। ओके, एम सी एच देखभाल के सब एरिया है, उप क्षेत्र है, ठीक है। एम सी एच के अंदर जो है आपको अलग-अलग क्षेत्र देखने को मिलता है, यही इसका घटक है। तो कौन-कौन सा है? पहले है माता की, माता की स्वास्थ्य देखभाल। पहला यही है कि मदर का मैटरनल हेल्थ की देखभाल किया जाता है, पहला कंपोनेंट घटक ये है। इस एम सी एच के अंदर फैमिली प्लानिंग भी आता है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। यहाँ पे चाइल्ड केयर बाल स्वास्थ्य का भी देखभाल आता है। शाला मतलब स्कूल हेल्थ का भी इसी के अंदर आता है कि स्कूल में देख रेख जो होता है उसका भी यहीं पर आता है। आगे है विकलांग बच्चों की स्वास्थ्य का देखभाल भी इसी एम सी एच में आता है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों जैसे मंदबुद्धि, विकलांग, बहरे, गूंगे बच्चों के देखभाल, ओके, और अन्य स्वास्थ्य देखभाल जो मैटरनल और चाइल्ड से रिलेटेड हो उसको जो है इसमें शामिल किया जाता है। और यह सब के सब घटक है। तो घटक कौन कौन सा है? माता की देखभाल, परिवार नियोजन, बाल स्वास्थ्य देखभाल, शाला मतलब स्कूल स्वास्थ्य, ठीक है, विकलांग बच्चों की देखभाल, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की देखभाल जैसे मंदबुद्धि, विकलांग, बहरे, गूंगे, ये सब बच्चे की, समझ गए, ये सब बच्चे की स्वास्थ्य देखभाल, समझ गए। माता की स्वास्थ्य देखभाल के मैटरनल हेल्थ का कुछ उपघटक है। देखिए अब यहाँ पे मैंने जो ये, ये तो सब के सब घटक मैंने पढ़ाया एमसीएच का, तो एमसीएच का ये सब उपघटक है, सब एरिया है, समझ गए। लेकिन इसमें मैटरनल हेल्थ जो ऊपर वाला घटक मैंने बताया है एमसीएच के अंदर, इसका भी जो है अपना एक अलग जो है घटक है माता की देखभाल में। तो ये मैटरनल हेल्थ का जो सब है वह जैसे रिप्रोडक्टिव हेल्थ, चूँकि माता ही बच्चे को जन्म देती है तो उसके प्रजनन स्वास्थ्य का देखभाल जरूरी है, समझ गए। एंटीनेटल केयर मतलब बच्चे का जन्म के जो है समय का देखभाल, इंट्रानेटल मतलब इंट्रानेटल मतलब जन्म के दौरान का देखभाल, पोस्टनेटल मतलब जन्म के बाद का देखभाल। तो ये तो हो गया कि प्रजनन देख स्वास्थ्य की देखभाल माँ के लिए, माँ के लिए ही जो है बच्चे के जन्म से पहले का देखभाल होता है, यानी गर्भ के दौरान देखभाल किया जाता है। जैसे विभिन्न प्रकार के गर्भवती महिलाओं का जांच होता है, आयरन की गोलियों देना, फॉलिक एसिड की गोली देना, ठीक है।
टीकाकरण लगाना, तो ये सब एंटीनेटल केयर में होगा। ओके, इंट्रा होता है जो डिलीवरी के दौरान की देखभाल होगा, पोस्टनेटल होता है जो डिलीवरी के बाद का देखभाल होगा। तो यह maternal हेल्थ का कुछ घटक, उपघटक मैंने आपको बता दिया। बाकी मेन आपका क्वेश्चन जो है आपका यहाँ तक है, समझ गए, यहाँ तक है, जो कि आपके ये आपके एमसीएच के घटक में है, समझ गए। तो मैंने आपको अच्छे से बता दिया, यहाँ पे आप लोग देखिए, हो गया समाप्त। चलिए अब एक प्रश्न आता है यहाँ पे, व्हाट इज वेस्ट. आपसे क्वेश्चन पूछेगा कचरा क्या है और कचरा को कैसे हम लोग निपटेंगे, कैसे हम जो है डिफ्यूज करेंगे, समझ गए, कैसे हम लोग जो है डिस्पोज करेंगे वेस्ट मटेरियल को। तो चलिए कचरा हम लोग देखते हैं, फिर इसका प्रबंध भी देखेंगे। ओके, ऐसे तो मैं प्रबंध पढ़ा ही दिया हूँ, तो फिर भी एक बार हम लोग देख लेते हैं वेस्ट और इसको कैसे मैनेजमेंट किया जाएगा, डिस्पोज किया जाएगा। ओके, चलिए कचरा क्या होता है। कचरा का मतलब वैसा पदार्थ, वैसा सामान जो बेकार पड़ा हो, जो जिसका यूज हम अब नहीं कर सकते हैं, समझ गए। देख लीजिए, अनुपयोगी पदार्थ को कचरा कहते हैं। वैसा पदार्थ जिसका हम उपयोग कर लिए, अब वो हमारे लिए यूजेबल नहीं है, उपयोगी नहीं है, तो यह वह अनुपयोगी हो जाएगा और उसी को हम लोग अनुपयोगी पदार्थ कचरा कहते हैं। ओके, कचरे में सर देख लीजिए, कचरे में सड़कों, सार्वजनिक स्थलों, घरों से निकलने वाला कचरा, जैसे फल सब्जी के टुकड़े, बचा हुआ खाद्य पदार्थ, कपड़ों के टुकड़े, टूटे फूटे औजार, लकड़ी के टुकड़े, पॉलीथीन आदि ठोस कचरे के उदाहरण हैं। माय डियर, बहुत सारे कचरे हैं। वैसा पदार्थ जो अनुपयो-, अनुपयोगी हो चुका हो, जो उपयोगी न हो, समझ गए, जिसका हम उपयोग कर चुके हैं, अब वो हमारे लिए अनुपयोगी हो गया हो, तो वह एक प्रकार से कचरा बन जाता है, समझ गए। जैसे, जैसे कचरे में सड़कों, सार्वजनिक स्थलों, घरों से निकलने वाला अलग-अलग कचरे होते हैं, जैसे फल व सब्जियां के भी टुकड़े, ये भी एक कचरा है। बचा हुआ खाद्य पदार्थ, भोजन किए थोड़ा सा बच गया, वह भी एक कचरा हो जाता है। कपड़ों के टुकड़े, यह भी एक कचरा है। टूटे फूटे औजार, यह भी कचरा है। लकड़ी के टुकड़े, यह भी एक कचरा है। ओके, पॉलीथीन, यह भी कचरा है। बहुत सारे आदि ठोस कचरे हैं, सॉलिड कचरे हैं। इन कचरों का अगर सही तरीके से निष्कासन नहीं किया गया तो अनेक बीमारियां पैदा कर सकती है। और इन सब कचरों में से अगर हम अच्छे से इसे निष्कासन नहीं करते हैं, निपटारा नहीं करते हैं, डिस्पोज नहीं करेंगे, तो यह अनेकों बीमारियां पैदा करेगा सड़गल के, क्योंकि यह सब हमारे आसपास ही होता है। ओके, कचरा नॉर्मली आपके तीन प्रकार के होता है, सॉरी दो प्रकार के नॉर्मली मानते हैं हम लोग। एक होता है ठोस कचरा, समझ गए, जो भी ठोस सामान ठोस कचरा होगा वह ठोस होगा, और जो भी लिक्विड के फॉर्म में कचरा होगा वह आपका तरल कचरा होगा। जैसे मानव मल मूत्र, सॉरी मल नहीं मूत्र होगा, मैं बल भैंस ये सब का जो माल मैं जानवर होते हैं उनका, और सारे जो भी वेस्ट मटेरियल लिक्विड के रूप में होगा वह तरल कचरा हो जाएगा, समझ गए।
अब यहाँ पे बात आता है, यह प्रश्न बहुत ज़्यादा अच्छा है कि refuse of disposal, method of refuse disposal. Refuse disposal का मतलब है कि कचरे का निस्तारण कैसे करेंगे, कौन-कौन विधियाँ से करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन विधि है जिससे हम अपने कचरे को निस्तारण रिफ्यूज कर सकते हैं। ओके, कचरे के निस्तारण की कुछ समान विधियाँ निम्न प्रकार है। अब जो कचरा है उसका कुछ डिस्पोज करने का जो तरीका है वह यहाँ पे दिया गया है। नॉर्मली हमें पांच तरीके से कचरे को डिस्पोज कर सकते हैं। कौन-कौन? एक तो है पाटना, डंपिंग करना। दूसरा होता है जला देना या भस्मीकरण जिसे इंसिनरेशन कहते हैं। नियंत्रित टिपिंग होता है, कंट्रोलेड टिपिंग होता है, कंपोजिटिंग होता है, पांचवा होता है गाड़ना। तो ये पांचों को याद रखिएगा, पाटना डंपिंग, जलाना या भस्मीकरण इंसिनरेशन, नियंत्रित टिपिंग कंट्रोल टिपिंग, कंपोजिटिंग मतलब कंपोजिटिंग और ब्रूलल मतलब ब्यूरल मतलब गाड़ना, समझ गए, ब्यूरियल मतलब गाड़ना। तो ये पांच जो है याद रखिएगा, समझ गए। चलिए देखते हैं। पहला है पाटना। यह कचरे के निस्तारण की एक सरल विधि है। इसमें नियंत्रित कचरे को गहरी जगहों में भर दिया जाता है, जिससे यह एकत्रित कचरा धीरे-धीरे सल गलकर खाद में परिवर्तित हो जाते हैं। ये कृषि के लिए उपयोगी होता है तथा लगातार कचरा डालने से नीचे क्षेत्र समतल हो जाते हैं। आप लोग देखते होइएगा कि आपके, आपके शहर में आपके नाली से, घरों से जो कचरा नगर निगम वाला या फिर नगर परिषद वाला ये लोग आता है और डिब्बा के डब्बा ढोकर ले जाता है, नाली से कचरा निकाल के लोड करके ले जाता है और शहर से कहीं दूर जो है देखते होइएगा बड़ा बड़ा रोड के किनारे जहाँ जहाँ खड्डा देखेगा वहाँ जो है उसको क्या करता है, डंप कर देता है, मतलब उसे वहाँ पे उसे पटा देता है, पाट कर देता है, डंप कर देता है, गिरा देता है। और धीरे धीरे वहाँ पे जो है देखते होइएगा एक विशाल सा टाल लग जाता है कूड़ा करकट कचरा का, समझ गए। और उसको जेसीबी से चाहे जो भी चीज़ से उसको क्या करता है, समतल कर देता है। और वह धीरे धीरे कचरा क्या होता है, सड़ गल के वही मिट्टी में धंस जाता है। तो वह एक खाद का भी काम करता है और दूसरा फायदा ये भी होता है कि वह एक समतल भी बना देता है, ज़मीन को वहाँ पे समतल भी बना देता है, समझ गए। जिसको क्या करता है आदमी वहाँ अपना घर बनाता है तो वहाँ पे हल्का सा मिट्टी रख देता है फ्रेश, तो वह जो है ढक जाता है, ठीक है। तो डंपिंग मतलब एक अलग क्षेत्र में ले आकर डंप कर दिया जाता है कचरा को। तो यह भी जो है हमारा एक क्या है, विधि है डिस्पोज करने का। दूसरा है इंसिनरेशन, जलाना। इंसिनरेशन जो होता है इसमें कचरा को जला दिया जाता है, समझ गए। वैसा कचरा जो न सड़ने न गल, न सड़ने वाला हो न गलने वाला हो, तो उसको क्या करते हैं हम लोग, जला देते हैं, समझ गए। उसको हम लोग क्या करेंगे, चला देंगे, जला देते हैं। और यह सबसे समान विधि है। ऐसा स्थान जहां कचरे एकत्रित करने की सुविधा उपयुक्त हो, कचरे को जलाने के लिए इंसिनरेटर्स का उपयोग करते हैं, समझ गए। तभी देखते होइएगा कि बड़े-बड़े शहर में कचरा का जहाँ टाल रहेगा वहाँ हमेशा आग लगा ही रहता है, समझ गए ना। तो ये जलाना भी एक प्रकार से कचरे को नियंत्रित भी करता है। ओके, तीसरा है कंट्रोल टिपिंग। कंट्रोल टिपिंग का मतलब होता है कि इस विधि में कचरे को निस्तारण करने के लिए, डिस्पोज करने के लिए ज़मीन में दो से तीन मीटर गहरा खोदा जाता है। इसमें कचरे को एकत्रित किया जाता है और आवश्यकता के अनुरूप इसे कम या ज़्यादा गहरा किया जाता है। मतलब जितना कंट्रोल टिपिंग का मतलब होता है कि जितना ज़रूरी हो गड्ढा खोदते हैं और उसमें कचरा को डालते हैं, समझ गए। इसमें बीमारी नहीं फैले इसलिए इसे ढक कर रखना चाहिए। इसे 30 से 50 मीटर तक पीने के पानी वाले कुएँ से दूर होना चाहिए। इसे घरों से 100 मीटर की दूरी पर होना चाहिए। इसमें लगभग 4 से 6 माह तक कचरा सड़ जाता है। इसमें जो है विभिन्न रासायनिक एवं जैविक क्रियाएँ घटित होती है और कचरा खाद में परिवर्तित हो जाता है। इसका उपयोग कृषि की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में उपयोग किया जा सकता है। कंट्रोल टिपिंग का मतलब है कि जैसे मान गए कचरा है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, हम अपने आवश्यकता अनुसार पाँच मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर, जितना हमारे पास कचरा है उतना हम क्या करेंगे, गहरा गड्ढा खोदेंगे, उसमें कचरा को डाल देंगे। फिर कचरा को हम क्या करेंगे, ऊपर से उसको ढक देंगे किसी चीज़ से। अब जब उसको हम चार पाँच छः महीना छोड़ देंगे तो उसके अंदर विभिन्न रासायनिक क्रिया होगा उस कचरा में, गड्ढे में, और वह धीरे धीरे पाँच छः महीना में सड़ जाता है और वह खाद के रूप में परिवर्तित हो जाता है या मिट्टी के रूप में परिवर्तित हो जाएगा, जो उर्वरा शक्ति भी आपके खेत को बढ़ा सकता है, समझ गए। ये होता है। और ये जो चीज़ें होनी चाहिए, चूँकि यह मिट्टी के अंदर करते हैं आप, मन, मिट्टी के अंदर जो है आप इसको ए, ए, कचरा को डाल रहे हैं, तो आप इस चीज़ को वहाँ करेंगे जहाँ सौ मीटर के आसपास किसी का घर ना हो, समझ गए। और ध्यान रखेंगे क्योंकि यह मिट्टी जो है अंदर से अंदर जल में जाएगा, ठीक है, इसका अंश जल में भी जाएगा और उसमें प्रॉब्लम करेगा, इसलिए घर से दूर होना चाहिए। ओके, चौथा है कंपोजिटिंग। कंपोजिटिंग का मतलब होता है कि भारत में कुछ नगरों और शहरों में कचरे के साथ मल का निष्कासन कंपोजिट विधि से किया जाता है। ओके, इसमें एक गहरा गड्ढा किया जाता है, इसमें मल की दो इंच तथा फिर कचरे की छः इंच मोटी परत एक के बाद एक डाली जाती है। सबसे ऊपर वाली परत कचरे की होती है। गड्ढे को ऊपर से बंद कर दिया जाता है। कचरा सड़ने से जैविक क्रिया के होने से कंपोजिट गड्ढों में प्रचंड गर्मी पैदा होती है और इस प्रकार से कार्बनिक पदार्थ जैसे ह्यूमस पदार्थ में बदल जाता है। इसे कंपोस्ट खाद कहा जाता है। इसका उपयोग कृषि की उपज क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है। और आप लोग देखते होइएगा कि इसी इसके ज़रिए गाँव में कभी-कभी पहले होता यह था, गोबर गैस बनाया जाता था, गोबर गैस संयंत्र, ठीक है। उसमें होता यह है कि जैसे ये कंपोजिट है तो इसमें क्या होगा कि इसमें मल मूत्र और कचरा दोनों का इस्तेमाल किया जाता है, मल का भी, समझ गए, और कचरा का भी। अब मान गए नीचा दो से चार इंच तक क्या करेगा, दो से जो है दो इंच तक मान गए कोई बैल भैंसी है तो उसका मल जो है दो इंच तक रख देगा लेयर में, फिर पाँच से छः इंच तक कचरा उसमें भरेगा, फिर जो है मल का लेयर डालेगा, फिर उस पर कचरा दो चार इंची तक भरेगा, फिर मल डालेगा और सबसे ऊपर वाला जो होगा वह कचरा का लेयर रहने दिया जाएगा, क्योंकि नीचा गड्ढे में मल का लेयर नीचा सबसे है ही तो ऊपर सबसे लेयर कचरा का रहेगा और फिर उसको गड्ढे को भी यहाँ भी गड्ढा है ढक देगा और यह जो है धीरे धीरे सड़कर भीषण प्रचंड इसमें जो है रासायनिक अभिक्रिया होता है, भीषण इसमें गर्मी ह्यूमस उत्पन्न होता है और यह खाद में उत्पन्न होता है, परिवर्तित होता है, जो आपके फील्ड के लिए, खेत के लिए काफ़ी उर्वरक शक्ति बढ़ाता है। ओके, यही जो है कंपोजिट होता है, समझ गए। पांचवा है गारना। गारना का मतलब है my dear कि कचरे के निस्तारण की इस विधि में एक गड्ढा खोदा जाता है, इसमें प्रतिदिन का कचरा डाल दिया जाता है तथा उसमें हर रोज कुछ मिट्टी डाल दिया जाता है। पुनः अगले दिन उसमें कचरा डाला जाता है, फिर उसमें मिट्टी डाल दी जाती है, तब कचरा लगभग भर जाता है, तब उससे ऊपर मिट्टी डाल दी जाती है और उसे चार से छः माह तक बंद कर दिया जाता है। इस अवधि के दौरान घटित होने वाली जैविक तथा रासायनिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप कचरा खाद में बदल जाता है। इसका उपयोग कृषि उर्वरक शक्ति बढ़ाने के लिए किया जाता है। एक गड्ढे को बंद कर देने के पश्चात कचरा निस्तारण दूसरे गड्ढे में किया जाता है। अब होता यह है कि जो ये ब्रूलर है, ब्यूरल, ब्यूरियल है, जो गारना है, इसका मतलब है कि हम गड्ढा खोदें। देखिए गड्ढा खोदने वाला कौन सा मेथड है, तीन मेथड मैंने पढ़ाया, ठीक है। एक आपका नियंत्रित टिपिंग, समझ गए, नियंत्रित टिपिंग, ओके, कंपोजिटिंग और गारना ब्यूरियल, समझ गए, ब्यूरियल, ब्यूरियल, ब्यूरियल। तो ये जो गारना है यहाँ भी एक गड्ढा होगा, ठीक है। अब एक हम गड्ढा खोद लिए अपने क्षमता के अनुसार कि हाँ एक महीने तक इस गड्ढा में मेरा कचरा आ जाएगा मेरा घर का, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेली के कचरा ले जाएँगे, उस गड्ढे में रख देंगे, फिर उसमें थोड़ा सा माटी रख देंगे, ठीक है। फिर दूसरे दिन का कचरा रखेंगे, फिर थोड़ा सा माटी उसमें गिरा देंगे, फिर तीसरे दिन का कचरा रखेंगे, फिर मिट्टी जो है उसमें गिरा देंगे। धीरे धीरे अगर वह कचरा गड्ढा भर गया तो उस गड्ढे को अच्छे से ढक देंगे और धीरे धीरे चार से छः महीने में यह गड्ढा क्या होगा, अपने ऑटोमेटिक जो है फुल हो जाए, फुल तो हो ही गया है। चार से छः महीने में यह जो है इसके अंदर जो कचरा और मिट्टी है यह जो है आपस में मिलकर सड़ गल जाएगा, खाद के रूप में परिवर्तित हो जाएगा और फिर यह जो है आपके खेत के लिए काफ़ी ज़्यादा उर्वरक शक्ति देगा। तो इस प्रकार से यह पांच मेथड है, आप याद रखिएगा। ओके, कौन कौन सा मेथड है? मेथड है पहला आपका, यहाँ पे देख लीजिए, पहला है पाटना, डंपिंग करना, समझ गए। दूसरा है जलाना, तीसरा है नियंत्रित टिपिंग, कंट्रोल टिपिंग, चौथा है कंपोजिटिंग, समझ गए, एंड पांचवा है गारना ब्यूरियल। तो इस प्रकार से यह पांचों याद रखिएगा, जो कि आपको डिस्पोज, रिफ्यूज को डिस्पोज करना, समझ गए, मतलब कचरे को नियंत्रित करने का यह पांच तरीका मैंने आपको बता दिया, कचरा बता दिया। और आज हम अपने, हम आपको क्या पढ़ाएं, एमसीएच भी थोड़ा मोड़ा जानकारी दे दिए हैं कि क्या है एमसीएच सेवा, और मैंने आपको पढ़ा दिया कचरा, कचरा को कैसे प्रबंध करेंगे ये पढ़ा दिया, ठीक है। तो आप लोग तीन प्रश्न आज लोग पढ़ लिए अच्छे से, शॉर्ट क्वेश्चन है, पाँच नंबर में पूछा जा सकता है, आप लोग अच्छे से इसको लिख दीजिएगा। PDF डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हिंदी ऊपर था, यहाँ पे टोटल यह इंग्लिश है, ठीक है ना, टोटल यहाँ पे मैंने इंग्लिश दे रखा है, तो आप लोग जो भी लोग हैं डियर वह इंग्लिश में आराम से इसको पढ़ सकते हैं, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए धन्यवाद।